दोस्तो हमने हर किसम के नीश यानी स्किल सेट को लेके बिटिंग कर ली ग्राफिक डिजाइनिंग, वेब ट्वेलपमेंट, इंजिनरिंग, सब बेसिक का जो मोस्ट इंपॉर्टन्ट स्ट्रीम लाइन्ट में जो नीश जो स्किल्स हैं उनके बारे में हमने बात कर ली अब मैं बिट करने जा रहा हूँ एड्मिनिस्टेटिव सर्विसेज के लिए और ये उन लोगों के लिए जिनका कोई स्किल सेट नहीं है पर वो administrative services तो offer कर सकते हैं न, administrative services किस तरीके की होती हैं, किस तरह की होती हैं, आएं स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं, दोस्तों जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे हो, administrative and secretarial job जो है वो select की विया है, left side administrative and secretarial and then on the right hand side you see different projects, data entry है, simple data entry work, so data entry का जो काम है वो administrative services में होता है virtual assistant, कि अगर आप घर बैठे किसी की site के लिए virtual assistance दे सकते हैं, excel, powerpoint document changes कि अगर किसी की excel या powerpoint है और उसमें कुछ changes करनी है, that is where you come into play, research capture, online workers कि अगर आपकी site पे capture form लगाना है तो that is where you know administrative services come into play, executive assistant, कि आप अपने कारुबार के लिए किसी को phone और meeting schedule करने के लिए रखते हैं, ये भी बहुत जरूरी है, administrative assistant, admin से related काम, Greg साब, United States के verified profile, work PDF docs to be created in 4 hours, I wanted to bid on this project but right side पे लिखाव है, awarded, वरना ये बड़ा मज़दार project था, Canadian था, इसने 25,000 डॉलर अलड़ी पे किये में, और verified profile है, और PDF documents जो हैं, वो जनाम आदे गंटे में बन जे थी, 4 गंटे तो बहुत दूर की administrative services typically admin related work होते हैं, चाहे वो executive administrative हो, चाहे वो किसी भी तरीके के हो, medical transcription actually also falls inside administrative services, same goes for purchasing rep, कि अगर वो किसी मुलक से खरीद के, फिर ship कर दे, वो भी admin job है, so administrative services do not require any particular skill, आपको सिरफ data entry, key punching, Microsoft Word, PowerPoint, good communication, अगर आपने phone उठाना है, या आप किसी site की virtual assistant बान जाएं, या किसी site का secretary बान जाएं, तो administrative services actually यही होते हैं, जिसमें personal assistance होती है, executive assistance होती है, और so on so forth, आईए एक project को देखते हैं, जिसमें personal assistance heading है, और इसको मैं new tab में खोल रहूँ, remember the process, जो भी projects पसंद आएं, सारे new types में और फिर आखर में उनको analyze करें, कुंसा बेतर है, कुंसा बेतर नहीं है, इस guy is actually looking for personal assistant to work daily and to manage certain tasks, और जिनाब ये चार घंटे हाड़े की बात है, बड़ा बेतरी प्रोजेक्ट लग रहा है, और दूसरी बात, ये पहली दफ़ा है, कि मेरी real time bidding में मैं सौदिया का client ले और अपनी quote लिख रहा हूँ, जिस पर मैं उनको जाहर असलाम दुआ कर रहा हूँ, चुक्रिया दा करूँगा, कि भाई आपने मेरा project देखा, और आपने time नकाला, कीमती वक्त नकाला, कि मेरा project आप पढ़ रहे हैं, out of so many bids, इस client को already जो है, 50 plus quotes मिल चुके हैं, so I'm late, but that's fine it's okay, अब यह तो मैं सिर्फ सिकाने के लिए कर रहा हूँ, वैसे, अगर 50 plus quotes होते तो मैं कभी भी bid ना करूँ, क्योंकि जाहरे मेरी bid जाह हो रही है, दिन के वक्त बिट करूँ, कोई जवाब नहीं देता, बट यह क्योंकि सौदिया का client है, कोई harm नहीं है, अपनी luck ट्राइ करने में, इनको मैं यह कह रहा हूँ कि जनाब, I would like to offer my services for managing your projects daily, I understand you are looking for four hours work daily, यहाँ पे, मैं पहले लिखना लगा था, Monday to Friday पर मैंने सोचा, नहीं, सवाल बनता है, इन भाई साप से सवाल पूछते हैं, और इनको convince करते हैं, इनको force करते हैं, कि मेरे सवाल का यह जवाब लि weekend भी है, देखो मैंने सवाल पूछ लिया, अब एक कमस कम इस सवाल का जवाब तो देंगे न, PMB खोल के, अगर project fresh होता, तो कोई हर्ज नहीं था, यह वक्ती, you know, timely मैंस पर बिट करता, but it's okay, at least the idea is to give you a feeling, कि एक project पे कितनी approaches हो सकती हैं as a business developer, जनाब मैंने जब इनसे weekend का भी कीजिएगा कि अब तक मैंने पाकिस्तान का नाम नहीं लिखा, मैं हमेशा अपना नाम लिखता था, मैंने अपनी designation भी नहीं लिखी, लिखता हूँ बहुत बड़े projects पे, पर चुके इतफाक नहीं हुआ किसी बड़े project पे आपके सामने real time bidding करने का, तो मैंने जनाब अपनी designation नहीं लिखी, वहना मैं लिखता हूँ CEO, तो मैंने शुक्री अदा किया, अपना नाम लिखा, अपना email address लिखा, अपना URL लिखा, infamous.com और पाकिस्तान का नाम आफर में लिखी है, सौदिया से इसका तालुक है, एन मुम्किन है कि ये पाकिस्तानी के साथ सौदी अरेबिया मैं काम करते रहे हूँ, तो email उनके नहीं मेरी code देखके खुश हो जाएं, आखर में जब मैंने सारी bit एक दफ़ा दोबरा पढ़ ली, apply का button क्लिक करूंगा, apply का button क्लिक करने के बाद, दो तीन सेकंड में मेरी bit पोस्ट हो जाएगी, और सौदिया अरेबिया पहुंच गई, यह थी administrative job, याद रखेगा, copy-paste नहीं करना मेरे bit template को, come up with your own innovative idea, canned responses जदा देर नहीं चलते, innovative ideas चलते हैं.